हेलो दोस्तों आपका स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पर और ये वीडियो अने वाली है फिर से न्यू गेमिंग अप्डेट्स के बारे में इस विक की सारे बिगिस्ट गेमिंग अप्डेट्स कुछ PC के हैं कुछ Android की तो आएए दुना टाइम खराप की शुड़ करते है इस सांदार वीडियो को तो आएए सबसे पहला बात करते हैं PS5 के बारे में तो सोनी ने Play Station 5 का प्राइज इंडिया में कर दिया है रिवील और इसके स्टार्टिंग प्राइज है 49,990 और इसी का एक डिजिटल एडिशन भी है जिसमें ऑप्टिक डिस्क नहीं लगेगा इस इसका प्राइज है 39,990 यह भी स्टोर पर अवलेबल नहीं हुआ है पर ऑल्लाम स्टोर पर यह अवलेबल हो चुकी है वाईए अब बात कहते हैं Marvel 7 years के बारे में तो Marvel 7 years जो की एक PC की गेम है उसका PS5 और Xbox X version आने वालता है 2020 में ही आने वालता है पर अब वो 2020 में नहीं आए बता दें कि PS5 और Xbox series भी upcoming consoles है और players को जादे इंतिजार नहीं करना पड़ेगा Marvel 7 years खेलने के लिए PS5 में क्योंकि जल्दी आने वाली है तो आईए अब बात करते हैं Atari के बारे में तो Atari जो की बूट पुरानी gaming company है वो अपने खुद के consoles बना रही थी जिसका नाम था Atari VCS बता Atari नहीं कहा है कि इस consoles के साथ वे एक new cryptocurrency भी लाने वाले है जो की बिल्कुल Bitcoin की तरह होगी और इस cryptocurrency से प्लेयर्स गेम में अलग-अलग stuffs खरीज सकते हैं तो आईए अब बात करते हैं League of Legends के बारे में तो League of Legends का जो Android पर बेटा वर्जन आया था जो की था League of Legends वाल्ड क्रिफ वो US में एवलेबल नहीं होगी और बागी सब दिसों में उसका बेटा वर्जन आने वाला है तो आईए अब बात करते हैं Xbox के प्राइज के बारे में जो की इंडिया में आ चुका है तो Xbox के इंडिया में प्राइज है 32,000 के आसपास यानि ये रूपीज में है तो थैंक्यू अगली वीडियो मैं फिर समीलूंगा